फ्रेंड्स, इजी नुस्खे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आपसे एलोपैथिक मेडिसिन्स के बारे में की है। आज जो मैं रिव्यू लेके आया हूँ वो आयुर्वेदिक ऑयल के रूप में बात करेंगे, जो बहुत ही सारे बीमारियों में फ़ायदा पहुंचाता है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आइए जानते हैं इजी नुस्खे चैनल में। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे केस्टर ऑयल और इस अद्भुत फ़ायदे के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे केस्टर ऑयल के वर्क के बारे में, उसके डोजेज के बारे में, इसे कैसे इस्तेमाल करेंगे और इसे कहाँ-कहाँ इस्तेमाल करेंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं, केस्टर ऑयल बरसों से हमारी दैनिक दिनचर्या में इस्तेमाल की जाती है। यह सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और ये स्किन और हेयर के अलावा एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीबायोटिक तक ही सीमित नहीं है। इसके और बहुत सारे बहुमूल्य फ़ायदे हैं जो आगे आपको मैं बताऊंगा। केस्टर ऑयल के और बहुत सारे बेनिफिट्स जैसे ड्राई स्किन के लिए ये एक वरदान साबित होता है। इसके अलावा मुहासे पे काफ़ी कंट्रोल करता है। ये ऑयल बढ़ते उम्र के निशान को कम करता है। ये ऑयल त्वचा के अंदर जाकर कोलेजन और इलास्टिन बढ़ाता है, जिससे ये स्किन को नरम एवं हाइड्रेट करने में मदद करता है, जिससे हमारे चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं होती है और बहुत खूबसूरत और जवान हम दिखने लगते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों और बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं। केस्टर ऑयल ये स्ट्रेच मार्क को दूर करने में मदद करता है। इसमें फैटिक एसिड की मात्रा पाई जाती है। जैसा कि फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब औरत प्रेग्नेंट होती है, इसके लास्ट टू मंथ के दौरान केस्टर ऑयल कंटिन्यू इस्तेमाल करने पर स्ट्रेच मार्क होने से बचा जा सकता है। ये बालों को झड़ने से रोकती है, झुर्रियों को कम करती है, कब्ज़ को दूर करती है, गठिया के दर्द को भी कम करती है। इसके अलावा भी दोस्तों बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं जो अनगिनत इसके फ़ायदे हैं। तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो इसका बेहतर फ़ायदा आप उठा सकते हैं। अभी भी ये कैस्टर ऑयल आप किसी भी मेडिकल स्टोर से या कहीं से भी ले तो इससे सारी जानकारी आप ले सकते हैं। इसके डोजेज़ के बारे में पता कर सकते हैं और कैसे कैसे लेना है, इसका इस्तेमाल करना है। इसके डोजेज और इस्तेमाल अलग अलग हो सकते हैं दोस्तों। बहुत ही फ़ायदेमंद ऑयल है, आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो बहुत सारे बीमारी से बचा जा सकता है और बहुत सारे फ़ायदे आपको पहुँच सकते हैं। दोस्तों तो जब भी, भी आपको लेना है तो डॉक्टर से कंसल्ट करके बेहतर तरीके से इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लाइक करें, शेयर करें और आगे जानने के लिए ईजी NUSKHE चैनल को सब्सक्राइब।